हेलो दोस्तों, Success Planet में आप सभी का स्वागत है। Daily quiz test का यह दूसरा वीडियो है। अगर आप इससे पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। आप प्रत्येक दिन शाम साढ़े छः बजे आकर लाइव टेस्ट दे सकते हैं। इसमें जो क्वेश्चन है साइंस, जीके एवं current affairs से संबंधित है। यह Quiz Test सभी प्रतियोगिता परीक्षा bihar Daroga, Bihar police, bihar SSC, railway exam के लिए है। पहला क्वेश्चन current affairs से संबंधित है। पाँच से छः सेकंड का आपको समय लेना है और इसका जवाब आपको कमेंट करना है। आप टोटल कितना सही बना पाते हैं लास्ट में कमेंट कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में भारत का स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 में जो भारत का स्थान है 140वां, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और यहाँ से आपको कुछ और पॉइंट याद रखना है। क्वेश्चन एग्जाम में इस तरह से भी पूछा जाता है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में प्रथम स्थान पर कौन सा देश था, तो नॉर्वे देश था। टोटल इसमें जो भाग लिया है 180 देश और भारत का जो रैंक है 140वां रैंक है। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सुमेलित नहीं है। यहाँ पर राज्यपाल दिया हुआ है और राज्य दिया हुआ है, इसमें से कौन सा सही नहीं है आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है लालजी टंडन, मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल अभी वर्तमान समय में लालजी टंडन है, यह सही है। जगदीश धनखड़ पश्चिम बंगाल राज्य के राज्यपाल है। तथागत रॉय मेघालय, मेघालय राज्य के राज्यपाल है। जगदीश मुखी जो है अभी वर्तमान समय में असम राज्य के राज्यपाल है, तो यह सही नहीं है। डी ऑप्शन में जगदीश मुखी मिजोरम, यह गलत हो जाएगा। मिजोरम के जो राज्यपाल है अभी वर्तमान समय में पी एस श्रीधरन पिल्लई, नाम याद रख लीजिएगा सभी राज्यपाल का। अगला क्वेश्चन है, मॉरिशस का प्रधानमंत्री है। मॉरिशस का भी प्रधानमंत्री जो है प्रवीण जगन्नाथ, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन में है जस्टिन ट्रूडो, तो जस्टिन ट्रूडो अभी वर्तमान समय में कनाडा के प्रधानमंत्री है। शेख हसीना बांग्लादेश के प्रधानमंत्री है। स्कॉट मॉरिसन ऑस्ट्रेलिया देश के प्रधानमंत्री है। सही आंसर हो जाएगा प्रवीण जगन्नाथ। अगला क्वेश्चन है, S L I N E X संयुक्त नौसैनिक युद्ध अभ्यास भारत एवं के बीच हुआ है, इसमें से आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो दिया हुआ S L I N E X, इसका जो पूरा नाम हुआ श्रीलंका इंडिया नवल एक्सरसाइज, यह जो हुआ है श्रीलंका एवं भारत के बीच, तो सही आंसर हो जाएगा श्रीलंका। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वर्ष 2019 का नोबेल पुरस्कार किसे नहीं मिला है? सभी ऑप्शन को देख लीजिए, अच्छा सा क्वेश्चन है। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वर्ष 2019 का जो नोबेल पुरस्कार मिला है तीन व्यक्ति को, जिसमें से है अभिजीत बनर्जी, माइकल क्रेमर और एस्थर डुफ्लो। एस्थर डुफ्लो जो है अभिजीत बनर्जी की पत्नी है और अभिजीत बनर्जी इंडिया के रहने वाले हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा B option Peter Handke. Peter Handke को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल प्राइज नहीं मिला है। पीटर हैंडके को 2019 का नोबेल प्राइज मिला है साहित्य के क्षेत्र में, यह भी याद रख लीजिएगा। साहित्य के क्षेत्र में 2019 का जो नोबेल प्राइज मिला है पीटर हैंडके को, बाकी तीनों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2019 का नोबेल प्राइज मिला है। अगला क्वेश्चन है, नुआखाई नामक कृषि उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है?
नुआखाई नामक कृषि उत्सव जो मनाया जाता है उड़ीसा राज्य में, उड़ीसा राज्य का एक त्यौहार है। सही आंसर हो जाएगा उड़ीसा। यहाँ पर नुआ मीन्स हुआ नया, खाई मीन्स हुआ खाना। अगला क्वेश्चन है, बीइंग गांधी पुस्तक के लेखक कौन है? बीइंग गांधी पुस्तक के जो लेखक है, सही आंसर हो जाएगा A option Paro Anand. Current से रिलेटेड क्वेश्चन है, 2019 का यह बुक है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो इसको जरूर याद रख लीजिएगा। बीइंग गांधी में गांधी जी के जीवनी का वर्णन है, 150वीं गांधी जी के जयंती के अवसर पर यह पुस्तक लिखा गया है, तो सही आंसर हो जाएगा पारो आनंद। अगला क्वेश्चन है, खेड़ा सत्याग्रह कब हुआ था? गांधी जी द्वारा प्रथम सत्याग्रह किया गया था 1917 में, चंपारण सत्याग्रह। इसके बाद खेड़ा सत्याग्रह किया गया 1918 में। सही आंसर हो जाएगा 1918। जगह का नाम याद रख लीजिएगा गुजरात, खेड़ा जो है गुजरात में है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला जो स्थान है, सही आंसर हो जाएगा मासिनराम। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, मासिनराम जो है मेघालय राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? लोधी वंश का जो संस्थापक था बहलोल लोधी, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चिली देश की राजधानी है। पिछले वीडियो में भी एक क्वेश्चन देश एवं राजधानी से शामिल किए थे। चिली देश की जो राजधानी है, सही आंसर जो हो जाएगा B option Santiago. First option में दिया हुआ है पोर्ट लुई, पोर्ट लुई जो राजधानी है मॉरिशस देश की। इसके बाद है ओटावा, तो ओटावा जो है कनाडा देश की राजधानी है। रियाद जो है सऊदी अरब देश की राजधानी है। चारों याद रख लीजिएगा, सही आंसर जो हो जाएगा सेंटियागो। अगला क्वेश्चन है, रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? रानी झांसी मरीन राष्ट्रीय उद्यान जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसकी अधिकता के कारण से ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है? ब्लू बेबी सिंड्रोम जो है एक जलजनित बीमारी है और यह नाइट्रेट की अधिकता के कारण से होता है। ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इसके बाद और आपको याद रखना है, ब्लैक फुट आर्सेनिक के कारण से होता है, कैडमियम इटाई इटाई बीमारी जो होता है कैडमियम के कारण से, पारा से जो होता है मिनीमाटा रोग। चारों जो है जल जनित बीमारी है। एग्जाम में पूछा जाता है इटाई इटाई बीमारी का कारण है वायु जल, इस तरह से दिया हुआ रहता है, तो जल जनित बीमारी है। मिनीमाटा पारा के कारण से होता है, यह भी जल जनित बीमारी है। आर्सेनिक के कारण से जो होता है ब्लैक फुट होता है। सही आंसर इसका हो जाएगा नाइट्रेट। ब्लू बेबी सिंड्रोम का जो कारण है नाइट्रेट है। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन द्वारा भारत के 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का मौलिक अधिकार प्रदान किया गया है?
छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है छियासीवां संविधान संशोधन 2002 द्वारा। मूल संविधान में यह नहीं था, बाद में इसे संशोधन करके मौलिक अधिकार में शामिल किया गया है। मौलिक अधिकार का जो वर्णन है संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक, और निःशुल्क शिक्षा का जो प्रावधान है अनुच्छेद 21 का कम है, यह भी याद रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। तो अनुच्छेद 21 का ए या फिर 21 का क। और संशोधन जो हुआ था छियासीवां संविधान संशोधन 2002, सभी पॉइंट को याद रख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, भारत के एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए उत्तरदायी है। सभी राज्यों में एक राज्यपाल होता है और राज्यपाल जो उत्तरदायी है राष्ट्रपति के प्रति, विधानसभा लोकसभा नहीं होगा। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। राज्य में मंत्रिपरिषद की बात करें तो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है और राज्यपाल जो उत्तरदायी होता है राष्ट्रपति के प्रति। तो सही आंसर हो जाएगा इसका राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है राजस्थान है। दूसरे नंबर का भी याद रखना है, दूसरे नंबर पर जो स्थान है मध्य प्रदेश का और तीसरे नंबर पर है महाराष्ट्र। एग्जाम में जो पूछा जाता है दूसरे नंबर का बहुत बार पूछा जाता है। दूसरे नंबर पर मध्य प्रदेश का स्थान है और प्रथम नंबर पर राजस्थान है और तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता प्रतिशत अधिकतम किस राज्य में है? सभी ऑप्शन देख लीजिए। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर जो सबसे अधिक है केरल राज्य में। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा केरल। दूसरे नंबर पर है मिजोरम और तीसरे नंबर पर है गोवा। तो तीनों पॉइंट को याद रख लीजिए, केरल का स्थान प्रथम है, मिजोरम का स्थान दूसरे नंबर पर है और मिजोरम बहुत बार पूछा जाता है कि दूसरे नंबर पर किसका स्थान है साक्षरता दर में, तो मिजोरम का है। अगला क्वेश्चन है, भारत में आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ हुआ? भारत में आर्थिक नियोजन जो प्रारंभ हुआ है, सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को। अगला क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित जो करता है डायनेमो करता है। डायनेमो का दूसरा नाम जो है विद्युत जनरेटर है। विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में चेंज करता है। रेक्टिफायर जो है एसी को, एसी करंट को डीसी में चेंज करता है। और इन्वर्टर दिया हुआ है लास्ट में, तो इन्वर्टर का जो काम है डीसी करंट को एसी में चेंज करना। चारों पॉइंट को याद रख लीजिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है?
फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है शक्ति, तो शक्ति का ऐसा यूनिट वाट होता है, सही है। सेकंड ऑप्शन में न्यूटन मीटर कार्य, कार्य का ऐसा यूनिट जो होता है जूल होता है और दूसरा यूनिट न्यूटन मीटर भी होगा। कार्य बराबर जो होता है बल गुना विस्थापन, बल का ऐसा यूनिट होता है न्यूटन और विस्थापन का हो जाएगा मीटर, तो न्यूटन मीटर यह भी सही है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो इकाई है ऊर्जा का इकाई है, यह भी सही है। प्रकाश वर्ष का जो यूनिट होता है दूरी का यूनिट होता है, लेकिन समय दिया हुआ है तो यह गलत है। तो इसमें से सुमेलित जो नहीं है, प्रकाश वर्ष सुमेलित नहीं है, समय का मात्रक यह गलत है, प्रकाश वर्ष जो है मात्रक है दूरी का। अगला क्वेश्चन है, अशुद्ध रक्त हृदय में आता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन दाहिने आलिंद में। अशुद्ध रक्त हृदय में जो आता है दाहिने आलिंद में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा तना नहीं है? आलू, प्याज, अदरक जो उदाहरण है तना का। बी ऑप्शन में दिया हुआ है मूली, मूली जो उदाहरण है मूली एवं गाजर जो उदाहरण है जड़ का। तो आलू, प्याज, अदरक हो जाएगा तना, मूली जो है तना नहीं है, जड़ का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक रूप से धोवन सोडा है। धोवन सोडा यानी धोने वाला सोडा, तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट। रासायनिक रूप से जो धोने वाला सोडा है सोडियम कार्बोनेट। बी ऑप्शन में दिया हुआ है सोडियम बाइकार्बोनेट, तो यह बेकिंग सोडा खाने वाला सोडा का रासायनिक रूप है। सही आंसर हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट। अगला क्वेश्चन है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम क्या है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड का अधिक सामान्य नाम जो है शुष्क बर्फ यानी ड्राई आइस है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा शुष्क बर्फ। अगला क्वेश्चन है, घरेलू बल्ब के तंतु में प्रयुक्त तार का होता है, बताना है इसमें से क्या होगा। घरेलू बल्ब के तंतु में प्रयुक्त तार जो होता है इसका उच्च प्रतिरोध होता है, निम्न गलनांक। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रतिरोध उच्च होना चाहिए और गलनांक निम्न। दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। आप प्रत्येक दिन शाम साढ़े छः बजे आकर लाइव टेस्ट दे सकते हैं और यह सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इसमें जो भी क्वेश्चन शामिल किए हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किए हैं।